नमस्कार मित्रों, तो आज हम बात करेंगे रफ स्टोन के बारे में। फॉर एग्जांपल, आप कोई भी स्टोन उसका एनालिसिस कर रहे हैं, आप देख रहे हैं, तो सबसे पहले आपको ये मालूम होना चाहिए कि आपके पास जो भी स्टोन है वो ओरिजिनल है या नहीं है, क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे स्टोन्स आते हैं जो मैन मेड आते हैं, लैब ग्रो आते हैं, तो उसका भी आपको एनालिसिस करना पड़ेगा। और दूसरा जो आता है वो नेचुरल डायमंड आता है। अभी नेचुरल डायमंड आपके पास है या नहीं वो कैसे पहचान सकते हैं? सबसे पहले आपके पास जो भी स्टोन है उसका एनालिसिस करना पड़ेगा। अभी ये एनालिसिस कैसे करें? आपके पास कोई भी आई ग्लास, आई ग्लास यानी कि जो डायमंड है उसको आप मल्टीप्लाई करके देख सके, ऐसे सबसे पहले उसको एनालिसिस करना है। एनालिसिस करते हुए आपको मालूम पड़ेगा कि डायमंड है उसके भीतर काफ़ी सारी इम्प्योरिटीज है। सबसे पहले उसको मेंशन कीजिए कि डायमंड है उसके भीतर कैसी कैसी इम्प्योरिटीज है। अभी डायमंड है उसके भीतर कसर आती है, झिरम आती है। लाइक जो डायमंड की लैंग्वेज है, डायमंड बिजनेस की लैंग्वेज है, वो भी आपको पहचाननी है। फॉर एग्जांपल, अभी तो आपको कुछ मालूम नहीं है, आप सबसे पहले एनालिसिस कर रहे हो और आपको ऐसा मालूम हुआ कि डायमंड के भीतर एक बड़ा सा ब्लैक स्पॉट है। ब्लैक स्पॉट यानी कि काला धब्बा है जो एक कार्बन का स्वरूप है, वैसा आप कह सकते हैं। तो सबसे पहले उसका एनालिसिस करने के बाद हमें ऐसा मालूम हुआ कि डायमंड है जो मेरे पास स्टोन है उसके भीतर ब्लैक स्पॉट है, तो हो सकता है कि आपके पास डायमंड भी हो, क्योंकि जो डायमंड नेचुरली आता है उसके भीतर काफ़ी सारे इम्प्योरिटीज़ आती है। काफ़ी सारे ऐसे भी डायमंड आते हैं जिसके भीतर कोई भी इम्प्योरिटीज़ नहीं आती, जो क्लैरिटी वाइज बिल्कुल परफेक्ट है, वैसे भी डायमंड आते हैं। लेकिन अभी हम फिलहाल बात कर रहे हैं वो इम्प्योरिटी बेस्ड डायमंड की बात कर रहे हैं, क्योंकि आप जब डायमंड देखते हैं तब आपको ये मालूम होना चाहिए कि जो डायमंड आप एनालिसिस कर रहे हैं वो काफ़ी जो अदर डायमंड्स है उससे काफ़ी डिफरेंस है, तो ये डिफरेंस भी आपको मालूम होना चाहिए। लाइक डायमंड के अंदर जो भी काफ़ी सारी इम्प्योरिटीज़ आती है उसके नाम भी आपको मालूम होना चाहिए। फर्स्टली हम देखें तो हम उसको नास कहते हैं, ब्लैक स्पॉट आता है उसे हम नास कहते हैं। Then after जो क्रैक्स आती है उसका भी प्रकार हमें मालूम होना चाहिए कि कौन सी प्रकार की ये क्रैक है, ये डायमंड की क्रैक है या नहीं है, या सिंपल डायमंड है, वो हमें मालूम करने के लिए ये सारा का सारा नॉलेज भी होना चाहिए। जो आपके पास ये सारा का सारा नॉलेज है तो ऑब्वियसली आप पहचान सकेंगे कि आपके पास जो भी कोई भी स्टोन है वो ओरिजिनल फॉर्म में है या नहीं है। दूसरी काफ़ी सारी ऐसी मेथड भी आती है जिसके थ्रू आप डायमंड का एनालिसिस कर सकते हैं। लाइक आपके पास गन भी आती है जो डायमंड गन कहते हैं, उसकी जो स्ट्रेंथ हमें इंक्लूड करके देता है, उसकी स्ट्रेंथ कितनी है, टेन है, नाइन है, उसका यूज़ करके भी आप मालूम लगा सकते हैं कि आपके पास जो भी स्टोन है वो डायमंड है या नहीं।
लेकिन इससे अच्छी मेथड जो मैंने आपको पहले कहा कि कोई भी स्टोन है उसका सिंपली एनालिसिस कर दीजिए और इसका एनालिसिस करने के बाद जो भी आप अंदर देखेंगे उसका एक नोट डाउन कीजिए, उसके भीतर कैसी कैसी इम्प्योरिटीज़ है उसका नोट डाउन कीजिए। लाइक उसके भीतर आपको कोई कलर दिखाई दे रहा है तो कलर नोटिफाइड कीजिए, कैसा कलर है, लाल माटी है, तो ये सारे के सारे जो प्रकार आते हैं वो सारे के सारे प्रकार डायमंड में आते हैं। इसीलिए डायमंड के भीतर काफ़ी सारी इम्प्योरिटीज़ है उसका नोट डाउन कीजिए। उसके भीतर रेसा जीरम है तो रेसा जीरम कैसी होती है उसका आपको नॉलेज होना चाहिए। जो नास है वो कैसी होती है उसका नॉलेज होना चाहिए। जो कार्बन नास आती है वो कैसी आती है उसका नॉलेज होना चाहिए। और इसके अलावा डायमंड है उसके भीतर काफ़ी सारे क्रैक्स आती है, अभी क्रैक्स का नॉलेज भी होना चाहिए। लाइक आप जब मिरर देख रहे होते हैं, अब मिरर में कोई भी क्रैक है वो कैसे दिखाई देगी, ये क्रैक्स कैसी आती है, कैसे हम एनालिसिस कर सकते हैं, वो, वो सारा का सारा नॉलेज हमें स्टेप बाय स्टेप लेना है। तो इसीलिए आप कोई भी स्टोन है उसका एनालिसिस कर रहे हैं तो सबसे पहले मालूम होना चाहिए कि मैं जो स्टोन है उसका एनालिसिस कर रहा हूँ उसमें कैसी कैसी इम्प्योरिटीज़ इंक्लूड है। उसका नोट डाउन करने के बाद ही आप मालूम लगा सकते हैं कि मेरे पास जो भी डायमंड्स है वो ओरिजिनल है या नहीं है।